नमस्कार साथियों कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे दोस्तो यदि आपका पेंड कार्ड हो गया है कहीं आपके पास पेंड नमबर भी नहीं है कोई पोटोकापी भी नहीं है और आप काफी परिसान हो रहे हैं कि भाई अब हमारा क्या होगा हम प्राप्त करेंगे तो दोस्तो बिल्कुल भी आपको घबराने की आऊ सकता नहीं है बस आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपका पेंड कार्ड किस कमपनी के द्वारा बनाया गया है देखे भारत के अंदर टूटल तीन रिजिस्टर कमपनी है पेंड कार्ड बनाने वाली एक UTI है दूसरा NSDL है और तीसरा Income Tax खुद है बस आपको ये पता होना चाहिए कि इन तिनों में से किस कमपनी के द्वारा आपका पेंड कार्ड जो है वो बना है दोस्तो यदि आपका पेंड कार्ड UTI के द्वारा बना है या फिर Income Tax के द्वारा बना है और आप चाहते ह पूछना तो दोस्तो इसकी प्लेट में चेक कर सकते हैं पेंड कार्ड के नामसे बना हुआ है हालांकि उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्स न बॉक्स में डाल दिया है दूस्तो यदि आपका पेंड कार्ड यहां पे NSDL के द्वारा बना है तो अब आपको वह सकता नहीं है इस वीडियो में मैं आपको उनके contact number दे दूँगा उनके customer character number दे दूँगा जहां से आप सारे queries को अपने सारे समस्याओं का समाधान ले सकते हैं पा सकते हैं दोस्तो screen के उपर आप देख पा रहे होंगे nsdl के मैंने official website खोल करके रखा है और इसके अंदर contact us वाला section है उसे मैंने खोल करके रखा हुआ है यहां पर देखे जब स्क्रॉल करते हैं हम नीचे जाते हैं दोस्तो तो एक number आपको दिखाई देगा यहां पर queries related to pen तो कोई भी समस्या हो pen के regarding pen से संबने तो आप इस number पे call कर सकते हैं 020 272 180 80 ठीक है तो इस number पे call करके दोस्तो आप अपने सभी समस्याओं का समधान पा सकते हैं pain card के related ठीक है लेकिन दोस्तो आपका pain card nsdl से बना होगा तब यह लोग जो है वो आपको पूरी तरीका से सहायता करेंगे उमीद करते हैं दोस्तो यह जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है ते चैनल को subscribe करें वीडियो को like कर ले और इसे दोस्तो तक share करें मिलते हैं दोस्तो अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार